Hello student, BSc second year organic chemistry में शॉर्ट क्वेश्चन की सीरीज़ में आज हम कवर करेंगे question number six. Question number six में हमसे पूछा गया है how will you prepare the following from glycol. तो देखिए एग्जाम पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन में कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है और इस क्वेश्चंस को आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है और इसका मैं ट्रिक भी आपको बता देता हूँ। देखिए अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए how will you prepare from following from glycol, यानी ग्लाइकोल से आप Oxalic एसिड कैसे बनाएंगे, कैसे प्रिपेयर आप करोगे और Acetaldehyde कैसे आप बनाओगे, तो ये दोनों ग्लाइकोल से आपको बनाने हैं। तो ग्लाइकोल का फॉर्मूला क्या है, ये जो इथाइलिन ग्लाइकोल होता है इसका फॉर्मूला क्या है, C H two O H, C H two O H, ये इसका फॉर्मूला है। Oxalic एसिड का फॉर्मूला क्या है, C W H, C W H, दो, दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप आपस में जुड़े होते हैं और इनके बीच एक सिंगल बॉन्ड भी होता है कार्बन कार्बन के। तो इस तरह से ये क्या है, Oxalic एसिड। हमें Oxalic एसिड बनाना है, यानी कि हमें इथाइलिन ग्लाइकोल, ये जो ग्लाइकोल है इससे हमें बनाना है Oxalic एसिड। तो कैसे बनाओगे, तो हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पर हाइड्रोजन हटाना पड़ेगा और, और ऑक्सीजन और भी हमें जोड़ने पड़ेंगे ताकि ये इस तरह से जुड़ जाए। तो इस, इस प्रोसेस को हम कैसे कर सकते हैं, जब हम इसका करेंगे ऑक्सीडेशन, यानी इसका हम करेंगे ऑक्सीकरण। तो जैसे ही आप इसका ऑक्सीडेशन करोगे तो उसको हम एकदम से धीरे धीरे स्टेप वाइज इसका ऑक्सीडेशन करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फर्स्ट, फर्स्ट ऑक्सीडेशन यहाँ पर किया गया, तो ये देख सकते हैं यहाँ पर ये एल्डिहाइड ग्रुप लग गया। अब इसे आप क्या कहेंगे, ग्लाइकोलिक एल्डिहाइड, राइट। फिर दोबारा से इसी ग्लाइकोलिक एल्डिहाइड का जब ऑक्सीडेशन करेंगे, यानी कि ऑक्सीजन को जोड़ेंगे, ऑक्सीजन का एडिशन करेंगे, ठीक है। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या हो गया, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, तो जैसे या फिर रिडक्शन ऑफ हाइड्रोजन, तो उसको भी हम ऑक्सीडेशन ही कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर फिर दोबारा से ऑक्सीडेशन करने से क्या होगा, ये जो ओ, या ये जो H है ये, ये भी इसके अंदर और भी ऑक्सीजन जुड़ जाएगा, यानी कि एल्डिहाइड ग्रुप में एक और ऑक्सीजन जैसे ही जुड़ेगा ये बन जाएगा कार्बोक्सिलिक ग्रुप। तो ठीक इसी प्रकार से हमने ऊपर वाले कार्बन को तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप में चेंज कर दिया गया है, नीचे वाले को ठीक उसी प्रकार से हमें सीक्वेंस वाइज चेंज करना होगा। तो फिर दोबारा से ऑक्सीडेशन करेंगे तो ये भी एल्डिहाइड ग्रुप में चेंज हो जाएगा नीचे वाला, और इस ये अभी क्या बना लेगा, ये था ग्लाइकोलिक एसिड और ये है ग्लाइऑक्सिलिक एसिड, और फिर जैसे ही ऑक्सीडेशन करेंगे ये Oxalic एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये सबसे अच्छा तरीका इसको याद रखने का, ठीक है, कई लोग भूल जाते हैं। Acetaldehyde कैसे बनाओगे, देखिए Acetaldehyde कैसे बनाना है आपको, ये है इथाइलिन ग्लाइकोल। अब इथाइलिन ग्लाइकोल में आपको क्या डालना है, पी टू ओ फाइव, ठीक है, फास्फोरस पेंटाऑक्साइड जैसे ही आप इसमें डालेंगे तो माइनस एच टू उसमें निकाल देना और साथ में anhydrous Z N C L two भी आपको डालना होगा। ये कन्वर्ट हो जाएगा वाइनील एल्कोहल में, ठीक है। वाइनील एल्कोहल को फिर उसके बाद आप जब आगे रिएक्शन करोगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा Acetaldehyde में, ठीक है दोस्तों। यानी कि ये जो डबल बॉन्ड आपको दिखाई दे रहा है ये ब्रेक डाउन हो जाएगा, और ब्रेक डाउन होने के बाद ये यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंगल बॉन्ड है और ये एल्डिहाइड ग्रुप है और ये बन गया Acetaldehyde.
तो दोस्तों बेसिकली होता क्या है वाइनिल अल्कोहल और Acetaldehyde के बीच, तो ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये जो बॉन्ड ब्रेकिंग हुआ है यहाँ पर, ये बॉन्ड जैसे ही ब्रेक होता है ये जो हाइड्रोजन है यहाँ से चला जाएगा यहाँ पर, यानी कि बेसिकली इसमें रीअरेंजमेंट रिएक्शन होती है जिससे कि ये Acetaldehyde में कन्वर्ट हो जाता है।